टाले, आपको याद होगा, जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उठते थे, तो गटबंदर की मजबूरिया गिनाई जाती थी, बहाना ये की, गटबंदर के कारण, क्रेडिट लेने के लिए तो हर कोई आगे आता था, लेकिन जैसे ही कुछ गडबर होती थी, तुरं अपने सयोगियों पर दोश मन दिया जाता था, हम सवभाग्य शाली हैं कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है, अलग है, हमारे लिए गटबंदन मजबूरी का नहीं, बलकि मजबूती का माध्यम है, NDA कोईलेशन कमपल्संस का नहीं, बलकि कोईलेशन कॉंट्रिबुशंस का प्रतीख है, क्रेडिट भी सबका है, दाहित्व भी सबका है, NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है, हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं, आपने देखा है, 2014 हो या फिर 2019, भाजपा को भहुबत से अधिक सिटे मिली, लेकिन सरकार NDA की ही रही, NDA की भागिदारी बनी रही, साथियों, NDA के गटरन से लेकर ही, हमारा संकल्प समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचने का रहा है, जो वंचित है, जो शोशित है, उसको ससक्त करना हमारी प्रांथ्विक्ता है, आज देश की जनता देख रही है कि NDA में कौन-कौन से दल है, एंडिये में जितने भी दल है, वे समाज के ऐसे वर्गों के बीच काम करते हैं, जो वंचित रहे हैं, शोशित रहे हैं, हमारे समू में गाउं, किसान, दलीत, पिछडे, आधिवास्यों के बीच काम करने वाले ये सारे नेता यहां है, एंडिये में जो दल है, वो ऐसे छेत्रों में काम करते हैं, जिनकी पहले दिल्नी में सुनवाई तक नहीं होती थी, एंडिये एक प्रकार से छेत्रिया आकांशाओं का बहुत ही खुपसरत इंद्र धनूश है, एंडिये देश के लिए देश के लोगों के लिए समर्पीत है, एंडिये की विचारधारा है नेशन फरस्ट, शिकुरिटी आफ नेशन फरस्ट,